हलो फ्रेंज, वेलकम टू आर चैनल क्रियेट हैपी लाइफ आज हम आपको एक दिल को छू लेने वाली कहानी बताते हैं बहुत पार जिन्दगी में ऐसा होता है जो हम देख दिखावे के लिए समाज के लिए काम तो करते हैं पर अंदर से जाने क्या ही होता है नहीं, जैसे श्राद, श्राद हर कोई करता है पर जीते जी अपने माबाप की सेवा नहीं करता देखें अपने ऐसे लोग एक बहुत ही सुन्दर पिस्ता बताती हूँ बहुत समय पहले की बात है किसी घर में एक बूरे माता पिता थे उनके बेटा बहु पोते पोतिया भरापुरा परिवार था एक बार क्या हुआ बाबा घर के दर्वाजे पे खड़े हुए कुछ देख रही थे बाहार फेरी वाला आया हुआ था कई तरह का समान लेके बिंदिया, काजकी, चूडिया, रबड बैंड, हेर बैंड, कंगी बहुत सारे समान थे आसपास की औरते उसे घेर कर खड़ी हुई थी काफी देर तक बाबा गेट पर अपनी लाठी ठेक कर खड़े रहे जैसे ही औरतों की भीर छटी बाबा अपनी लाठी ठेकते हुए फेरी वाले के पास पहुच गए और उसका समान देखने लगे शायद बाबा कुछ ढूंड रहे थे कभी सिर उचा करके देखते, कभी नीचा, कभी इधर, कभी उधर शायद वो जो ढूंड रहे थे वो उन्हें नहीं मिल रहा था हैरान परेशान बाबा को देखकर फेरी वाले ने पूछा कुछ चाहिए क्या बाबा आपको बाबा ने जैसे उसे अंसना ही कर दिया धीरे धीरे लाठी टेकते हुए फेरी के चकर लगा रहे थे वो कुछ ढूंड रहे थे फेरी वाले ने दुबारा पूछा बाबा कुछ चाहिए क्या अपकी बार बाबा ने फेरी वाले से कहा हाँ बेटा फेरी वाला बोला हाँ बताओ क्या चाहिए मैं ढूंड देता हूँ बाबा कुछ हक बकाते वे बोले मुझे मुझे वो बिंदिया चाहिए बिंदिया बाबा ने अंदर की तरफ इशारा करते वे बोला अरे बेटा अपनी पत्नी के लिए चाहिए बाबा की बात सुनकर फेरी वाला हस दिया और बोला किस तरह के बिंदिया चाहिए बाबा बाब देखो ये वाली बाबा बोले अरे नहीं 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 ये वाली नहीं पिलकुल लाल सी फेरी वाले ने वो पैकेट उठा के वापस रखा और दूसरा पैकेट निकाल के दिखाया बाबा ये वाली बाबा कित कुछ से से बोले अरे तुझे समझ नहीं आता क्या, पिलकुल लाल लाल बिंदिया चाहिए। फेरी वाले ने सारे पैक्केट निकाले और वहीं पे फैला दे। और बोला आप खुद ही देख लो कॉन सी बिंदिया चाहिए। बाबा ने कपकपाते हाथों से बिंदियाओं के पैकेट इधर उधर किये और उसमें से एक पैकेट निकाला और बोले हाँ ये वाली बाबा के हाथ में बिंदिया का पैकेट दे के फेरी वाला मुस्कुराया और बोला बाबा ये तो महरून रंग की बिंदिया उठाई है अपने बाबा बोले हाँ यही चाहिए यही कितने की है दस रुपे की है बाबा अच्छा, दस रुपे कीमत सुनकर बाबा का दिल बैठ क्या फिर भी बोले ठीक है अभी ले कर आता हूं बाबा धीरे धीरे लाठी टेकते हुए पलट कर वापस घर के अंदर जाने लगे तब ही घर में से उनकी बहु बहार आती दिखी उसे देखकर बाबा बोले अरे बहु जरा दस रुपे तो देना फेरी वाले को देने है बहु चिलाते हुए बोली अब क्या खर्चा कर दिया आप लोगों ने बाबा बड़े प्यार से बोले अम्मा के लिए बिंदिया खरी दी है उसकी बिंदिया खतम हो गई थी कई बार बोल चुकी है बाबा के बास सुनकर बहु का गुसा सात्वे आसमान पे था आप लोगों को कोई और काम तो है नई बिकार के खर्चे करते रहते हो सतर साल की हो चुकी है अम्मा क्या अभी भी बिंदिया लगाएगी सोला सिंगार करेगी इन सुम्र में भी जाने क्या-क्या शौक पाल रखे है अब बाबा को बात सुनके कुछ अच्छा नहीं लगा और बोले देख बेटा बात शौक की नहीं है अम्मा भी तो तेरी सुहागन है इसलिए उसका मन नहीं मानता सिर्फ दस रुपे ही तो मांग रहा हूँ अंदर जाके दे दूँगा बहु इर्दम चिलाते हुए बोली कहां से दे दोगे जो पैसे दिये हैं वो मेरे पती की कमाई है मेरे पास कोई पैसे वैसे नहीं है जाओ यहां से अब इतना कहके बहु बढ़ बढ़ाती हुई वापस अंदर चले गए अम्मा ने खाट पर लेटे लेटे ही बाबा को इशारा किया बाबा ने पलट कर बिंदिया फेरी वाले को वापस देख दे और लाठी देखते हुए अम्मा के पास जाके बैट गए बाबा ने देखा अम्मा की आँखों में आसु थे बाबा बोले माफ करना पार्वती मैं तेरी छोटी सी इच्छा भी पूरी नहीं कर पाया अम्मा बाबा का मन रखते वे बोली रहने दो जी बेचारी बहु भी परिशान हो जाती होगी काहे दिल पर लेकर बैट जाते हो बिंदिया ही तो थी बाबा बोले हाँ हाँ बिंदिया ही तो थी कौन सी हजारों रुपे की आ रही थी सिर्फ दस रुपे ही तो मांग रहा था अम्मा बोली बिंदिया ही तो लगानी है जी एक काम करो पूजा घर में से कुमकुम लेया और उसी से लगा देना चलो आज ऐसा करो अपने हाथों से ही मुझे बिंदि लगा दो बाबा ने अम्मा की बास सुनी और लाठी टेकते हुए पूजा घर में कर थोड़ी देर बाद बाबा हाथ में कुमकुम लिये अम्मा के पास पहुचे और बोले लो पारवती उठो मैं तुम्हें बिंदि ल अचा थी ना बड़ी इसी लाल बिंदि लगाने की ये देख मैं कुमकुम ले आया अब बड़ी इसी लाल बिंदि लगा दूंगा पर तुब बैट तो सही अभी भी अम्मा के शरीर में कोई हल चल नहीं थी बाबा का दिल पैट गया हाथ में कुमकुम लिये अम्मा के पास बैट गए आंकों से जर जर आसु बह रहे थी पर एक भी भूल में फूटा अम्मा का शरीर ठंडा पड़ा था अम्मा जा चुकी थी हमेशा के लिए थोड़ी ही देर में रोना धोना मज गया आसपास के लोग आ गए बेटे को बुलाया गया और अम्मा को अंतिम यात्रा के लिए तयार किया जाने लगा अम्मा को नहला धुला कर सुहागन की तरह तयार कर अर्थी पे लिटा कर बाहर लाया गया भाबा ने देखा अम्मा के माथे पे बड़ी सी लाल बिंदी लगी थी बाबा उठे और घर में गए थोड़ी देर बाद बाहर आये और धीरे धीरे लाठी टेक्टे टेक्टे अम्मा की अर्थी के पास गए उन्होंने अम्मा के माथे पेसे बिंदी हटा दी बेटा एकदम बोला बाबा ये क्या कर रहे हो अम्मा सुहागन थी आप बिंदी क्यों हटा रहे हो बाबा बोले बेटे उसका पती बिंदी खरीदने की उकात नहीं हटा रहा हूँ ये सुनकर सभी लोग वहां पे हहरान थे बहु शर्मसार थी सब ने देखा बाबा अपने हाथ में लाए कुम-कुम से एक बड़ी सी लाल बिंदिया अम्मा के माथे पे लगा रहे हैं थोड़ी देर बाद एकदमी बहु की चीक निकलाई बाबा भी अम्मा के साथ हमेशा हमेशा के लिए लंबी यात्रा पे रवाना हो गए थे ये दोनों का प्रेम ही था फ्रेंज ये कहानी हिदे को छूने वाली है और हमें कुछ संदेश भी दे रही है हमारे समाज में सिर्फ 2-4 प्रसंट बुजर्गों की स्थिती परिवार में सम्मान जनक है बा प्रसंटी फैमलीज है नाते रिष्टे खत्म हो रहे हैं सिर्फ धन धौलत में ही रिष्टे लिपट रहे हैं लड़के लड़कियां पढ़ लिखकर जादा समझदार और बुद्धिमान होने का जूठा दिखावा कर रहे हैं किताबी ज्याम होने का वहवार कर रहे हैं होना है माता पिता के ना रहने पर ही उनका महत्व उनकी वेल्यू पता चलती है विदेशों में माता पिता से मिलने के लिए बच्चों को अपॉंडमेंट लेना पड़ता है उनके बच्चे दादा दादी की गोदों में नहीं खेलते बलकि मेड की गोदों में पलते हैं जि प्लीज इन बातों को समझो और समय रहते सही कदम लो अगर ये स्टोरी दिल को छूई कुछ पसंद आई तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब थैंक यू